दोस्तों, आप सभी का स्वागत है TECH AKRAR चैनल पे। इस वीडियो में आपको बताएंगे India post payment bank में आपका अकाउंट है, अपने mobile banking se virtual debit card kaise आपने उसको सेट कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी लाइव प्रूफ के साथ बताएंगे। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, India post payment bank का वर्चुअल कार्ड आपको एक्टिवेट करने के लिए आपका जो भी मोबाइल एम पिन है आप यहाँ पर इंटर कीजिएगा, अपना India post payment bank को ओपन कीजिएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पर रुपे debit card, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो है यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, देख सकते हैं virtual debit card, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपके अकाउंट में जो भी आपका बैलेंस है अभी वहाँ पर अकाउंट नंबर दिख रहा है और यहाँ पर कार्ड का जो भी है यहाँ पर दिख रहा है रुपी वर्चुअल कार्ड। अब यहाँ पर आपका जो है साठ मंथ तक ये वैलिड रहेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो भी है यहाँ पर I agree पर क्लिक कर दीजिएगा, कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी आएगा। ओ टी पी आपको यहाँ पर डालना होगा। ओ टी पी को आपको यहाँ पर फिलअप कर लीजिएगा अच्छे से। सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। आपका जो अकाउंट से पच्चीस रुपये कट गए हैं, सात मंथ साठ मंथ के लिए आपका जो एक कार्ड है एक्टिव रहेगा। तो आपको यहाँ पर होम पर क्लिक कीजिएगा। आप देख सकते हैं आप कार्ड पर क्लिक करके अपना कार्ड फिर दोबारा देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कार्ड आपका यहाँ पर शो कर रहा है India post payment bank का। तो आपको एक्टिवेट करने के लिए, मैनेज करने के लिए आपको देख सकते हैं यहाँ पर मैनेज लिमिट यहाँ पर सेट कर सकते हैं और यहाँ से अपना कार्ड ब्लॉक भी कर सकते हैं। तो आपको मैनेज करने के लिए मैनेज पर क्लिक करना होगा। आपके कार्ड से कितना तक आपका लिमिट रहे कि आपको डोमेस्टिक आप कितना ट्रांसफ़र हो सके, तो अपने हिसाब से जो भी आपको यहाँ पर लिखना चाहते हैं, हम यहाँ पर पाँच सौ रुपये से ज़्यादा नहीं लिमिट रखेंगे। आप अपने हिसाब से आपके ज़रूरत के मुताबिक सेलेक्ट कीजिएगा। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, कंफर्म। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा। सबमिट कीजिएगा। जैसे यहाँ पर सबमिट करेंगे थोड़ा सा वेट कीजिएगा।
India post payment bank का एटीएम debit card को लिमिट और एक्टिवेट ऐसे ही किया जाता है। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले ठीक है, बाय, thank you.